Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे NUROKIND GOLD INJECTION के बारे में और सीखेंगे उसके BASIC USE के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस के अंदर ये NUROKIND GOLD INJECTION को यूज़ किया जाता है, फिर उसके SIDE EFFECTS वगैरह क्या होता है, कौन से वार्निंग एंड प्रिकॉशंस होते हैं, मतलब कि कौन से कंडीशन में उसको यूज़ करना चाहिए और कौन से मेडिकल कंडीशंस के अंदर उसको जो है वो अवॉइड करनी चाहिए। तो सभी के बारे में जानते हैं डिटेल में ये VIDEO LECTURE में about the NUROKIND GOLD INJECTION। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for be in 2 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करे, iPhone यूजर ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो समझिए कि NUROKIND GOLD INJECTION जो है वो यूज़ किया जाता है ट्रीटमेंट के लिए और साथों साथ प्रिवेंशन के लिए विटामिन्स के डेफिशिएंसी को। और ये कौन से विटामिन है, तो ये इसके जो तीन इंग्रेडिएंट हैं वो मेन तीन विटामिन्स की डेफिशिएंसी को ट्रीट एंड प्रिवेंट करने के लिए ये यूज़ किया जाता है। तो उसका जो सॉल्ट कंपोजिशन के अंदर, अंदर रहे तीन विटामिन, पहला आप देखो तो विटामिन बी थ्री कि जिसको हम niacin भी कहते हैं, तो विटामिन बी थ्री या फिर niacin एज अ Nicotinamide ये इंजेक्शन के अंदर प्रेजेंट है एज अ इंग्रेडिएंट। दूसरा इंग्रेडिएंट है देखें तो हम विटामिन बी ट्वेल्व कि जिसका Mecobalamin करके जो है ये इंजेक्शन के अंदर प्रेजेंट है विटामिन बी ट्वेल्व। और तीसरा इंग्रेडिएंट मतलब कि विटामिन बी सिक्स कि वो प्रेजेंट है एज अ Pyridoxine हाइड्रोक्लोराइड ये इंजेक्शन के अंदर। तो ये हो गए उसके तीन मेन इंग्रेडिएंट कि जो विटामिन बी थ्री, बी ट्वेल्व और बी सिक्स है, और उनके केमिकल फॉर्म यहाँ पे दिए हो कि Nicotinamide, Mecobalamin एंड Pyridoxine. तो NUROKIND GOLD INJECTION comes in a category of multivitamin type of injection कि जो न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स के लिए होते हैं, कि जब न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स कम है और उसके कारण जो डेफिशिएंसी होगी, किसी को विटामिन बी थ्री की डेफिशिएंसी है, बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है या फिर बी सिक्स या फिर ये सभी विटामिन्स की आपको डेफिशिएंसी है, तो ऐसे कंडीशंस के अंदर ये NUROKIND GOLD INJECTION है वो काफ़ी असरदार साबित होता है कि जिसके मैन्युफैक्चरर्स हम देखें तो मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल्स उसको मैन्युफैक्चर करती है और for intramuscular and intravenous use के लिए ये अवेलेबल है।
तो उसके फंक्शन समझते हैं कि उसके अंदर रहा जो Nicotinamide कि जिसको विटामिन बी थ्री हम कहते हैं, तो उसका रोल है एज अ एंटीऑक्सीडेंट, कि एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी देता है हमारी बॉडी को। फिर Cynacobalamin या फिर Mecobalamin जो है विटामिन बी ट्वेल्व, तो वो क्या करता है, हेल्प करता है ब्लड सेल्स के प्रोडक्शन के लिए। और जो बोन मैरो के अंदर हमारा जो ब्लड सेल्स की जो आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी वगैरह का जो फॉर्मेशन होता है उसके अंदर हेल्प करता है। और तीसरा जो बी सिक्स है, विटामिन बी सिक्स की जिसको Pyridoxine कहा जाता है, तो उसका भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है बॉडी के अंदर, जैसे कि हेल्थ ऑफ नर्व्स, कि हमारी जो न्यूरॉन्स होती है उनके हेल्थ के लिए काफ़ी ज़रूरी है, फिर स्किन के हेल्थ के लिए ज़रूरी है, और हमारे रेड ब्लड सेल, तो ये तीनों के अच्छी हेल्थ के लिए ज़रूरी है बी सिक्स। साथों साथ जो हमारे नर्वस सिस्टम रिलेटेड डिसऑर्डर हो जाता है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी, तो उसके भी इलाज के अंदर साथों साथ प्रिवेंशन के लिए भी और ट्रीटमेंट दोनों के लिए Pyridoxine का होना ज़रूरी है। तो ये सभी बेनिफिट्स हमें देता है ये NUROKIND GOLD INJECTION और उसके ये इंग्रेडिएंट्स। तो इंजेक्शन ही क्यों, because हमें आपको पता होगा कि इसके टैबलेट्स फॉर्म में भी ये अवेलेबल होता है, बट इंजेक्शन इसलिए कि समझो कि पेशेंट जो है वो टैबलेट नहीं खा सकता, उसको टैबलेट स्वेलो करने में डिफ़िकल्टी हो रही है, तो उस वक्त ये इंजेक्शन जो है वो काफ़ी प्रेफरेबल साबित होते हैं। काफ़ी नोजिया वॉमिटिंग जैसा हो रहा है पर्सन तो, तो उस वक्त वो टैबलेट नहीं खा पाएगा, बट because समझो कि उसने टैबलेट खाई है तो वॉमिटिंग के साथ वो टैबलेट बॉडी में से बाहर आ जाएगी, गैस्ट्रिक इरिटेशन हो रहा है उसको, या फिर पेशेंट आपका जो है वो अनकॉन्शियस कंडीशन में है, तो ऐसे कंडीशन के जिसके अंदर वो टैबलेट नहीं खा सकते तो उनको ये न्यूरोकाइंड इंजेक्शन जो है वो दिए जाते हैं। एंड खासकर ये इंट्रावेनस ड्रिप के साथ दिए जाते हैं कि समझो कि पेशेंट्स को डीएनएस का ड्रिप चलाया है या फिर नॉर्मल एनएस का चलाया है, तो उसके साथ जो है वो ये इंजेक्शन अंदर डाला जाता है, या फिर डायरेक्टली इंट्रामस्कुलरी भी ये इंजेक्शन जो है वो पेशेंट को दिए जाते हैं। अब समझ लेते हैं उसके डोज को। तो आप उसका कंटेनर देखोगे तो दो एम एल के एम्प्यूल्स अवेलेबल होते हैं कि जो ये तीन ड्रग का मिक्सचर उसके अंदर प्रेजेंट है विथ प्रिजर्वेटिव्स वगैरह। तो ये दो एम एल का जो इंजेक्शन है वो पेशेंट को लगाया जाता है इंट्रावेनसली या फिर इंट्रामस्कुलर रूट से ये इंजेक्शन दिया जाता है। और वंस अ डे के दिन में एक ही बार इनफ रहता है कि समझो कि आप मॉर्निंग के अंदर उसको ड्रिप वगैरह लगाते हैं तो उस, उस वक्त ये इंजेक्शन जो आप ड्रिप में मिक्स कर सकते हैं, या फिर जो इंजेक्शन लगाते हैं तो वंस अ डे इंजेक्शन लगाना बेटर रहेगा, because higher dose में अगर समझो कि आप यूज़ करोगे तो उसके SIDE EFFECTS होते हैं, तो don't use in higher dose, it may cause the side effect. उसके कारण बहुत सारे अलग अलग SIDE EFFECTS पेशेंट को हो सकते हैं। तो ज़रूरी है कि ये जिस तरह से ये एम्प्यूल्स दिए हैं कि दो एम एल का एम्प्यूल है with mixture of this all three combination of vitamins, तो ये जो है वो इनफ रहेगा पेशेंट्स के लिए। आगे समझते हैं उसके BASIC USE के कौन से अलग अलग कंडीशंस के अंदर इसको यूज़ किया जाता है। तो विटामिन की डेफिशिएंसी है तो उस वक्त ये काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगा कि बी सिक्स की है, बी ट्वेल्व की है या फिर बी थ्री की डेफिशिएंसी आपको एनहांस करेगा आपकी इम्यूनिटी को, ये ट्रीट करेगा बॉडी की वीकनेस को कि फटीग जैसी कंडीशन हो गई है, काफ़ी थकान है, कमजोरी जैसा आप फील कर रहे हैं, तो उस वक्त ये इंजेक्शन की जो फटीग की कंडीशन कहते हैं, वीकनेस की जो बॉडी के अंदर कमजोरी आ चुकी है और कोई डिसीज़ कंडीशन आपके बॉडी के अंदर के कोई बॉडी इन्फेक्शन हुआ है, कोई भी ऐसे मेडिकल कंडीशन है कि जिसके कारण आपको थकान हो गई है, कमजोरी हो गई है, तो उस वक्त ये यूज़फुल है। फिर हेल्थी जॉइंट्स के लिए कि आपको जॉइंट रिलेटेड प्रॉब्लम है तो उस वक्त भी उनकी हेल्थीनेस को एनहांस करने के लिए ये इंजेक्शन काफ़ी यूज़फुल है। इम्प्रूव करेगा मेटाबॉलिज्म बॉडी के अंदर की जो चयापचय की क्रिया जो हम कहते हैं बॉडी के अंदर जो अच्छे से मेटाबॉलिज्म होना, उसमें भी हेल्प करेगा। एनहांस करेगा बॉडी की ग्रोथ को एंड उसके जो अलग अलग फंक्शंस है वाइटल ऑर्गन्स के, उनके लिए ज़रूरी है, because vitamins के बहुत सारी अलग अलग जो प्रोसेसेस होती है बॉडी के अंदर उनमें उनकी हेल्प रहती है। तो जब विटामिन की डेफिशिएंसी पूरी हो जाती है तो बॉडी के जो फंक्शंस है वो अच्छे से चलते हैं। फिर देखें तो पेरिफेरल न्यूरोपैथी के अंदर ये इंजेक्शन जो है वो काफ़ी यूज़फुल साबित होता है। जैसे कि पेरिफेरल न्यूरोपैथी के अंदर पेशेंट्स को क्या होता है कि लॉस ऑफ फीलिंग, कि ये जो न्यूरॉन्स समझो कि अच्छे से काम नहीं कर रही है तो क्या होगा कि आपको फीलिंग के सेंसेशन चले जाएंगे, फ्रीजिंग जैसा फील होगा, टिंगलिंग होते हैं पेशेंट्स को, फिर हाइपर सेंसिटिविटी फील होता है, शार्प जैबिंग पेन होता है, बर्निंग सेंसेशन होता है, नंबनेस जैसी हो जाती है कंडीशन। तो उस वक्त ये सभी जो सिम्टम्स होते हैं पेरिफेरल न्यूरोपैथी के, तो उसको ट्रीट करने के लिए भी ये न्यूरोकाइंड इंजेक्शन जो है वो पेशेंट को दिए जाते हैं। फिर help to recover faster from illness and disease condition, कि समझो कि आपको कोई बीमारी हुई है, कोई डिसीज़ है और वो डिसीज़ में से फास्टर रिकवरी चाहिए, तो उस वक्त भी ये इंजेक्शन जो है वो दिए जाते हैं। Improve the general health, improve the proper functioning of the nervous system. तो ये पॉइंट यहाँ पे भी काम आएगा पेरिफेरल न्यूरोपैथी के ट्रीटमेंट के अंदर। एंड इम्यून डेफिशिएंसी डिसऑर्डर से फिर इम्यूनिटी एनहांस करनी है, इम्यून सिस्टम को प्रॉपर स्ट्रेंथ देनी है, उसको ताकतवर बनाना है, तो सभी कंडीशन के अंदर ये इंजेक्शन काफ़ी असरदार साबित होता है। अब उसके SIDE EFFECTS भी समझना ज़रूरी है कि समझो कि यहाँ पे इंजेक्शन दिया है ये साइड पे, तो ये हो गई आपके लिए इंजेक्शन साइट। तो इंजेक्शन साइट पे रिएक्शंस हो सकते हैं और ये रिएक्शंस के बेसिस पे कुछ लोगों को वहाँ पे रेडनेस हो सकती है कि यहाँ पे ये पोर्शन आप इतना देखो तो आपको ये पोर्शन के अंदर देखने को मिलेगी रेडनेस, ये पोर्शन रेड हो चुका है। फिर ये जो नॉर्मल पोर्शन के कंपेयर में आपको यहाँ पे जो है वो सूजन देखने को मिलेगी थोड़ी बहुत, और पेशेंट को जो है वो वहाँ पे पेन हो सकता है, पेन हो सकता है, रेडनेस और इन्फ्लेमेशन मतलब कि सूजन हो जाना, ये हो सकता है जहाँ पे आपको इंजेक्शन दिया है। फिर कुछ लोगों को हायर डोज में देने से नोजिया वॉमिटिंग हो जाता है। फिर इचिंग होती है कि जहाँ पे इंजेक्शन दिया है वहाँ पे इचिंग होना या फिर बॉडी के ऊपर रैशेस डेवलप होना और ये रैशेस के अंदर आपको खुजली होती है। डिजीनेस जैसा फील होते हैं, कुछ लोगों को नींद वगैरह आती है, ड्राउसीनेस जैसा हो जाता है। तो ये सब साइड इफ़ेक्ट डेवलप होते हैं कि अगर आप उसको काफ़ी हायर डोज में दे देते हैं ये इंजेक्शन, because कई बार कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि ज़्यादा दे देने से जल्दी फास्ट रिकवरी आ जाएगी, बट ऐसा नहीं होता। प्रॉपर जो उसका डेली डोज होता है उसके अकॉर्डिंग टू ही मेडिसिन लेनी होती है। तो हायर डोज में यूज़ ना करें कभी भी, प्रॉपर उसका रिकमेंडेड डोज ही यूज़ करें। फिर बहुत ज़्यादा हायर डोज में उसको यूज़ कर लेने से भूख जो है वो कम करवा सकता है आपकी बॉडी की, because जितनी ज़रूरत है और उससे ज़्यादा मेडिसिन बॉडी के अंदर जाए तो वो फिर बॉडी के फंक्शंस के ऊपर असर करता है और उसी के कारण ये SIDE EFFECTS जो है वो डेवलप होते हैं। फिर समझ ले उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस या फिर वार्निंग्स। तो वार्निंग्स जैसे देखिए तो रीनल इम्पेयरमेंट कि जिनकी रीनल ख़राब है, मतलब कि जो सिंपली हम कहें तो किडनी रिलेटेड जो पेशेंट्स है कि जिनकी किडनी के ऊपर असर है ऑलरेडी, किडनी के ऊपर सूजन है, वहाँ पे इन्फ्लेमेशन है, तो वो यूज़ ना करें। किडनी रिलेटेड कोई इन्फेक्शंस वाले पेशेंट को भी न्यूरोकाइंड इंजेक्शन जो है वो नहीं देने चाहिए, because इससे उनकी कंडीशन और ख़राब हो सकती है और उसमें भी जो सीवियर रीनल इम्पेयरमेंट वाले हैं उनको ना दें। फिर ये डायग्राम के अकॉर्डिंग टू कि आप यहाँ पे देखो कि हाइपर सेंसिटिविटी है आपको किसी भी इंग्रेडिएंट की न्यूरोकाइंड इंजेक्शन की जो दो एम एल में अवेलेबल है, जैसे कि Mecobalamin या फिर मिथाइल कोबालामिन जो हम कहते हैं, Niacinamide है उसके अंदर की जो विटामिन बी थ्री हम कहते हैं और विटामिन बी सिक्स, तो बी ट्वेल्व विटामिन है, बी थ्री या फिर बी सिक्स के जैसे इंग्रेडिएंट्स के आपको एलर्जी के ये इंजेक्शन देने से आपको ऐसी कंडीशन हो रही है कि ये चीक्स के ऊपर आपको आपको ऐसा स्वेलिंग्स जैसा देखने को मिल रहा है। फिर इस टाइप के रैशेस डेवलप होके वहाँ पे आपको जो है वो इचिंग जैसा हो रहा है। अगर ये इंजेक्शन लेने के बाद ऐसी कोई भी कंडीशन होती है तो तुरंत इसको यूज़ करना बंद कर देना चाहिए।
और प्रॉपर प्रिकॉशंस वगैरह लेने चाहिए कि जब भी आप ये इंजेक्शन यूज़ करते तो प्रॉपर आपके जो फार्मासिस्ट या फिर आपके जो डॉक्टर है उनको बताना ज़रूरी है, या फिर फार्मासिस्ट और डॉक्टर को भी अच्छे से पेशेंट काउंसलिंग करने के बाद ही ये इंजेक्शन लगाना चाहिए कि जिससे ऐसे कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट ना हो। तो जानते हैं नेक्स्ट VIDEO LECTURE के अंदर कुछ और ऐसे मेडिसिन्स के बारे में। Thank you for watching. ज़रूर से वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वैल्यूएबल कमेंट्स करें कि जिससे हमें पता चले कि आपको वीडियो लेक्चर्स कैसे लगते हैं PHARMAROCKS के। ज़रूर से उसको शेयर करिए और लाइक ज़रूर से करें। व्हाट्सएप ग्रुप्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है। Thank you for joining. Access कर सकते हैं study material, test series, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से डाउनलोड करें। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.